वेल्कम तो माइ यूटूब चैनल तोड़े ब्याइए वीटिफुल वाइट होस् जिसको लिखा है विलियम सारय ने यह स्टोरी है दो अर्मेनियन बॉइस की जो की घैरगुलियन फैमिली ट्राइब को बिलॉंग करते हैं इनका जो ट्राइब है वो उसकी आनेस्टी के लि सारे सपने होते हैं उसका कजन मुराद आता है और उसकी विंडो पर आगे टैप करता है और एक ब्यूटिफुल सा वाइट घोड़ा उसके सामने लेके आता है आरम को विश्वास नहीं होता और उसको लगता है कि वो सपना देख रहा है क्योंकि उसका ड्रीम था घोड़े इसको इन्वाइट किया और बोला कि अगर वो राइट करना चाता है तो वो साथ में चल सकता है उसने बोला कि तुम जल्दी करो ताकि पुरी दुनिया न उड़ जाए क्योंकि ये सुबह के चार बज़े के असपास उसके घोड़ा लेके आता है आरम अपने कपड़े पहन आती है तो आरम उसको बोलता है कि मुझे भी गोड़े पर राइट करना है और जैसे आरम उसको बैठता है वो घोड़ा भाग जाता है और ये जो सिनारियो है ये चलता चला जाता है जब जब आरम की टर्म आती है तो घोड़ा उसको अपने उपर बैठने नहीं देता लेक जो उसका एक्चल ओनर है उनके घर पे आता है बात करने के लिए अंकल खुसरोव से अंकल खुसरोव एक बहुत ही इरिटेटिंग कारेक्टर बताया गया है आपे जो काफी कॉमिकल है उसकी बहुत लौड अवाज है और वो हर्चीज में बोलता है पेनो अटेंशन तो इट बाइरो जब बताता है कि उसका घोडा मिसिंग है और उसके पास जो सरी है जैसा गाड़ी आप देख पा रहे होंगे आपके स्क्रीन पे वो उसको दिक्कत होती है क्योंकि उसके पैर उसको सपोर्ट नहीं करते और वो उस गाड़ी के थ्रू ही अपना बिजनस कर पा रहा रहता है वो यह बताता है कि वह दस मील तक चलता है तो खुस्तों इस पे चलाने लग साहरता है यहाँ पर मुराद उसको reality का सामना कराता है कि बोलता है तुम्हें ये घोड़ा चलाने में बहुत टाइम लग जाएगा पर उनकी बात होती है कि six months तक वो घोड़े को रखेंगे उसके बाद वो दे देंगे नहीं तो वो thieves के तौर पे चोर के तौर पे दुनिया के सामने आएंगे अब जब ये लोग एक दिन घोड़े को hidden spot पे ले जा रहे होते हैं उनको रास्ते में John Byro मिल जाता है जो कि टाउन की तरफ जा रहा होता है वो उनसे बात करता है और मुराद बोलता है let me do the talking मुराद हर बात में ये बोलता है I have a way with the people तो मुराद यहां पे बात करता है और जब वो घोड़े को कैफुली देखता है John Byro तो उसको लगता है कि उसी का घोड़ा है तो उससे पूछता है कि इस घोड़े का नाम क्या है जिसमें मुराद बोलता है my heart और इसके बाद वो बोलता है can I see the tooth teeth of this horse क्योंकि घोड़े की पहचान जैसे human के finger prints होते है वैसे घोड़े की पहचान उसके दातों से होती है जब वो उसके दात देखता है तो बोलता है tooth for tooth but this horse is a twin of my horse ये घोड़ा मेरे घोड़े का twin है क्योंकि तुम लोग इस घोड़े को चोरी नहीं कर सकते और ये बात कहिना के इन दोने बच्चों के conscious को strike कर जाती है उसी afternoon John Byro वापस आता है इनकी घर पे उनकी mother को ये बताने के लिए कि घोड़ा जो है वो वापस आ चुका है घोड़ा जो है वो पहले से बहुत जादा better tempered है, बहुत control में है stronger हो गया है इस पर अंकल खुसरोफ आके फिर से चिलाने लेजाते है quiet man, quiet, your house has been returned, pay no attention to it और यहीं पर एक कहानी खतम हो जाती है इस कहानी का एक बहुत important moral lesson है कि वो बच्चेस घोड़े को क्यों return करते है तो उनका एक moral conscious strike हो जाता है I hope my explanation is clear please do like, share, subscribe to your channel for more updates, thank you